तो चलिए आज हम एक चटपटा सा और मज़ेदार सी रेसिपी लेकर के आए हैं। तो प्लीज़ अगर आप लोग मेरे चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और शेयर कीजिए और कमेंट में ज़रूर बताया कीजिए कि हमारी रेसिपी आप लोग को कैसी लगती है। तो चलिए हम बनाना स्टार्ट करते हैं। तो देखते हैं उसकी हम क्या-क्या तैयारी करके रखे हैं। तो सबसे पहले हमने तैयारी किया है ये चने का सत्तू है। ये ना तो चने का आटा है ना तो ये बेसन है, ये है सत्तू जो कि खड़ा चना ऐसे ही भून के और इसको हम आप मिक्सी में भी पीस सकते हो या तो चक्की पे भी पिसा सकते हो, ये वो वाला है। तो चलिए ये तो हमारा चने का आटा हो गया। अब हम चलिए इसकी तैयारी कर लेते हैं। तो तैयारी में हमने देखिए ये धनिया कटिंग करके ले लिया है और ये लहसुन, मिर्ची और अदरक, ये तीन चीज़ मैंने कूट करके लिया है और ये कांदा, इतनी तैयारी हमने करके ले लिया है। अब ये ले लिया है हमने भरवा मिर्ची। तो इसमें क्या है, इसमें हर चीज़ मिक्स रहता है, पचफोरन और आमचूर पाउडर, ये सारी चीज़ें इसमें मिक्स रहती है, तो हमको अलग से पचफोरन और आमचूर की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो चलिए अब हम बनाना स्टार्ट करते हैं। तो उसके लिए हमें ये चने का जो आटा है उसको ले लेना है और इसमें हम अपना कांदा डाल देंगे और इसमें जितना ही ज़्यादा सामान रहता है उतना ही अच्छा सा और चटपटा सा बनता है। तो सबसे पहले हम कांदे को डाल देते हैं और हम डाल देंगे ये हरी धनिया, इसको भी हमने ज़्यादा ही कटिंग करके लिया है। और ये हमने मिर्ची, लहसुन और अदरक भी ज़्यादा ही इसमें कूट के लिया है क्योंकि तभी ये चटपटा सा बनेगा। तो ये हमने सारी चीज़ें डाल करके ले लिया है, ये हो गया। अब चलिए इसमें हम मिक्स कर लेंगे और भी सारी चीज़ें जो जो हमें डालना है। तो इसके पहले हम डालेंगे इसमें थोड़ा सा अजवाइन। तो अजवाइन को हम क्रश करके इसमें डालेंगे ताकि इसका जो छिलके वगैरह रहते हैं सब उसमें टूट जाते हैं। तो ये हमने डाल दिया। अब इसमें हम डालेंगे भरवा मिर्ची। तो हम आप चाहो तो इसके छिलके निकाल के भी डाल सकते हो और चाहो तो आप ऐसे ही डाल सकते हो। तो मैं इसको ऐसे ही डालूंगी, इसके छिलके नहीं निकालूंगी, ऐसे ही इसमें अच्छी तरह से मसल के मिक्स करूंगी। तो ये हमारी हो गई भरवा मिर्ची। अब इसमें हम डालेंगे नमक। तो नमक हमें यहाँ इतना डालना है कि हमारा ये भरवा मिर्ची में भी नमक रहता है, तो इसके लिए हमें उसके हिसाब से इसमें नमक डालना है। तो चलिए ये हमारा नमक डाल के हो चुका है। अब हम इसमें डालेंगे राई का तेल, राई यानी सरसों का तेल। तो इसमें सरसों का तेल ही रहता है तो अच्छा रहता है। तो ये मैंने ले लिया है इतना राई का तेल। ये तीन से चार चम्मच बड़े चम्मच से है, इसको हमने डाल दिया है। अब ये हमारी सारी चीज़ें इसमें डाल के हो चुकी है। अब इसको हम करेंगे अच्छी तरह से मिक्स। हाथ से मसल के इसका ये मिर्ची जो है उसको हम इसमें मिक्स करेंगे। तो चलिए इसको हम मिक्स कर लेते हैं। और अगर आपको यहाँ और तेल की ज़रूरत पड़ती है तो आप तेल डाल सकते हो। अगर आपको तेल नहीं ज़्यादा डालना है तो आप यहाँ पे पानी का भी यूज कर सकते हो। तो दो से तीन चम्मच इसमें आप पानी डाल के इसका डो बना सकते हो। तो चलिए हम इसका डो आपको बना के दिखाते हैं कि कैसा इसको बनाना है। तो आप लोग देख सकते हो ये हमने ऐसा इसको बना लिया है ताकि हमारा जो घाटी बनेगा उसके अंदर ये गिरेगा नहीं। तो ये हमने लिया है मैदा। आप इसको गेहूं के आटे में भी बना सकते हो। तो मैं यहाँ गेहूं का आटा नहीं ली हूँ, ये लिया है मैंने मैदा। आधाकिलोमैदा है, ये मैं पूरा मैदा ले लूँगी। तो ये हो गया। अब चलिए इसमें हम नमक डाल देते हैं। हल्का ही नमक डालना है क्योंकि इसके अंदर हमने नमक, इसका जो मसाला बनाया उसमें भी डाला है इसके लिए। तो ये हमने नमक मिक्स कर लिया। अब इसमें हम डालेंगे पानी और पानी डाल करके हम अच्छी तरह से इसका आटा गूंदेंगे और आटा गूंद करके हम तैयार पहले कर लेते हैं। तो चलिए ये हमारा हो गया है आटा तैयार। तो अब हम बना लेते हैं लोई और लोई बना करके आपको हम दिखाते हैं। तो सबसे पहले हम ऐसे ही सारी लोइयां बना करके ले लेंगे। ये देखिए दो से तीन हम बना के आपको पहले दिखा लेते हैं। आप अपने हिसाब से मोटा या पतला कर सकते हो, पर ज़्यादा पतला भी रहता है तो ये टूटने का डर रहता है। तो हम ऐसे इसको बीच में इसको खड्डा करेंगे, ऐसे इसको बना करके लोई ले लेंगे। ये देखिए अब इसमें हम अपना जो बनाए हैं इसका पूरन उसको इसमें भर देंगे। तो चलिए इसको हम भर के ले लेते हैं, फिर इसको हम आपको दिखाते हैं। तो इसमें हम ऐसे दबा दबा के भरेंगे ताकि हमारा अच्छे से इसमें सेट हो जाए और ये हमारी घाटी बनके तैयार हो जाए। तो देखिए ऐसे घुमाते जाना है और इसे पैक करते जाना है, इसको इसमें दबाते जाना है। तो ये हमारा घाटी बना करके रेडी हो चुका है। ये देखिए तैयार हो गया घाटी बना के। तो अब हम सारा बना के आपको दिखा लेते हैं। तो ये देखिए हमने इसको बना करके ले लिया है इतना।
तो अब चलिए, अब इसको हम फ्राई करके दिखाते हैं। तो चलिए सबसे पहले हम रख लेते हैं कढ़ाई और इसको रखेंगे हम गर्म होने के लिए और इसमें डालेंगे तेल। तो तेल यहाँ हम मीठा वाला ही यूज़ कर रही हूँ। यहाँ मैंने राई का तेल नहीं लिया है। ये राई के तेल में भी अच्छा बनेगा और इसमें भी अच्छा ही बनेगा। तो चलिए इसको हम गरम कर ले रहे हैं और हमें इसका गैस का फ्लेम एकदम लो रखना है, हाई नहीं करना है और ज़्यादा लो भी नहीं करना है। तो सबसे पहले हम इसको डाल के ले लेंगे और उसको लो फ्लेम पे ही पकाएंगे हम। तो इसलिए हम लो फ्लेम पे पकाएंगे कि ये मैदा रहता है ना, तो अगर हाई पे पकाएंगे तो जल्दी से ये ऊपर का लाल हो जाएगा और अंदर का कच्चा ही रह जाएगा। तो इसके लिए हमें अंदर का भी पकाना है, तो इसके लिए पहले हमें गैस का फ्लेम को लो रखना पड़ेगा। तो मैंने यहाँ लो ही रखा है और इसको अब ऐसे ही हम सिकाई करेंगे। तो इसको पहले अच्छे से ऐसे छोड़ देंगे एक से दो मिनट के लिए, ताकि हमारा अंदर का पक जाए। फिर इसके बाद हम इसको पलटी करेंगे। तो ये हम ऐसे ही छोड़ दिए हैं। अब चलिए इसको हम पकने देते हैं। तो ये देखिए हमारा हल्का सा नीचे का ब्राउन हो चुका। अब इसको हम पलट लेंगे। तो हमको ऐसे ही अब उलट पलट करके इसकी सेकाई करनी है। मैंने हाई पहले नहीं किया था, लो ही रखा था, इसके लिए देखिए ये लाल नहीं हुआ है और बहुत अच्छे से ये पकेगा। तो चलिए हम पका कर दिखा रहे हैं। ये देखिए हमारी घाटी बन के रेडी हो चुकी है और बहुत अच्छे से पक गई है और ये पकने की वजह से ही ये फट रही है। ये देखिए, ताकि हमारा अंदर तक ये पक जा रहा है। इसके लिए अगर कच्चा रहता है तो ये बिल्कुल भी फूटती नहीं और फटती भी नहीं और अंदर का कच्चा ही रह जाता है। तो चलिए ये हमारा तो हो गया, इसको हम निकाल देते हैं और ऐसे ही हम सारी अपनी घाटियाँ तल के ले लेंगे। तो मैंने ये फिर से इसमें बनाया है और इसको डाल के इसको हम फ्राई कर लेंगे और आपको हम ऐसे ही पूरा फ्राई करके दिखाते हैं। तो इसके साथ थोड़ा सा हमें क्या करना है, या तो आप चटनी अलग से बना सकते हो या तो दो काम एक साथ अगर आपको करना है तो इसी में मिर्ची डाल करके आप तल दो। तो ये देखिए मैंने ले लिया है चार से पाँच मिर्ची और इसको इसी के साथ हम तल देंगे। तो हमारा क्या है, समय का भी बचत हो जाएगा और हमारी दो चीज़ें एक साथ तल जाएगी, मिर्ची भी और घाटी भी। तो मैं इसके लिए ये दोनों ही एक साथ तल रही हूँ। तो चलिए हम अब अपनी पूरी घाटी तल करके दिखाते हैं कि ये हमारी कैसी बनी हुई है। तो ये भी हमारा देखिए मिर्ची निकाल दिया है तल के और इसको भी हमने बना करके ले लिया है, इसको भी हम निकाल करके ले लेंगे। तो आपको हम अब पूरा ही दिखाते हैं कि ये रेसिपी हमारी कैसी बनी है। तो आप लोग देख सकते हो ये हमारी रेसिपी हो गई तैयार घाटी की और हमने ये मिर्ची भी साइड में तल के रख लिया है। तो हमारी घाटी तो बन चुकी है। आपको कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताया कीजिए। और अगर आप लोग मेरे चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब करना तो बिल्कुल मत भूलिए, क्योंकि ऐसी वीडियो हम रोज़ लाते रहेंगे। और अब देखिए इसको हम तोड़ के दिखाते हैं। अभी ये गर्म है, इसके लिए इसको तोड़ने में भी दिक्कत हो रही है क्योंकि हाथ जलने लग रहा है। ये देखिए इसमें से भाप भी निकल रही है। और ये हमारी रेसिपी हो गई है हाजिर, बहुत ही चटपटी सी बनी हुई है। तो आप भी ट्राई कीजिए और पूरी वीडियो देखने के लिए आप लोग का बहुत बहुत।